अभी मैं आपको इनके हालात दिखाती हूँ। अब कुछ भी नहीं है बाहर और ये लोग पता नहीं किसको देख के भौंक रहे हैं। ये देखिए, इनको पता नहीं अब क्या नज़र आ रहा है, कुछ भी नहीं है कहीं भी। ये देखिए, कुछ भी नहीं है दीवारों पे। कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पर। ये ऐसे ही मुझे ना डराते हैं, ये ऐसे ही डराते हैं। कुछ भी नहीं है यहाँ पर, कुछ भी नहीं है। कसम से ये इसी तरह मुझे डराते हैं और अचानक से ऐसे भौंकना शुरू कर देते हैं। मैं देखती रहती हूँ कि यार क्या किसको देख के भौंक रहे हैं, होता कुछ भी नहीं है, डरा देते हैं मुझे कसम से। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो एक और सुबह के साथ मैं आप लोगों को अपने चैनल पे कहती हूँ खुश आमदीद। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, टाइम हो रहा है अभी छः बज के पचपन मिनट। मैंने नाश्ता अंदर बना लिया है और इन लोगों ने नाश्ता कर लिया है। अभी मैं बस अपना नाश्ता करने लगी थी तो सोचा यहीं से अपना व्लॉग जो है वो आज का स्टार्ट करती हूँ। आज दोबारा की तरह अकेला ही नाश्ता है, लेकिन आज खुशी इस चीज़ की है कि कल कल शाम को या परसों मेरे हस्बैंड आ जाएंगे वापस, तो फिर मैं उनके साथ मिलके नाश्ता भी करूँगी और उनके साथ बहुत सारी बातें भी करूँगी। पूरा एक हफ़्ता मैं उनके बगैर रही और इन लोगों को मैंने अकेले संभाला, जो मेरे लिए बहुत बहुत मुश्किल था और तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं थी। तभी मैंने बस अपने लिए नाश्ता बनाया है, जिसके लिए आज मैंने ऑमलेट बनाया है और पराठा, साथ है यहाँ पर मेरी चाय। तो अभी बस मैं नाश्ता करती हूँ और फिर मेरे साथ साथ रहिएगा, देखते हैं आगे क्या होता है आज। अभी सुबह सुबह मैं पानी आ गया तो फ़र्श धो रही हूँ और फ़र्श के बाद किचन का सफाई वगैरह करूँगी, बर्तन वगैरह धो के। और ये देखिए यहाँ पर गूगल और बेला अभी नाश्ता करके सो रहे हैं। इनको मैंने यहाँ पर इनका कारपेट बिछा के दिया हुआ है, ये यहाँ पर सो रहे हैं। बस मेरा फ़र्श जो है वो कंप्लीट होने वाला है, उसके बाद किचन का काम करेंगे, यानी किचन साफ़ करूँगी, बर्तन धोऊँगी। और अभी टाइम क्या हुआ है, पौने आठ हो गए हैं। तो मेरा टारगेट होता है आठ बजे तक मैं घर का जितना काम है ना उसको कंप्लीट कर लूँ। तो बस ये करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
तो आ गई हूँ मैं किचन में और अभी मैं ये सारे पहले बर्तन धोऊंगी। तो यहाँ पे मेरा हो गया है किचन साफ़ और अब चलते हैं रूम में। बाहर दोबारा से बारिश होना शुरू हो गई है, ये देखें बारिश हो रही है हल्की हल्की। ये दोनों इधर मस्ती कर रहे हैं। सो जाओ आप दोनों, सो जाओ, ये ऐसे ही खेलते रहेंगे। अब मैं जल्दी से जाती हूँ अंदर और अब रूम को सेट करते हैं जल्दी से। इस बेडशीट को भी मैंने चेंज करना है आज, क्योंकि ये पूरा वीक हो गया, ये वाली चादर है। यहाँ पर हमारा ओरियो सो रहा है। ओरियो उस साइड पे जाओ ना, ठंड लग जाएगी। देखिए बाहर से कितना अच्छा व्यू है, ये देखिए। मेरे उनकी गाड़ी गीली हो रही है। जब भी मैं आती हूँ ना इसको देखती हूँ, मुझे उनकी याद आना शुरू हो जाती है। एनीवे याद बाद में करेंगे, पहले करते हैं काम क्योंकि टाइम है बहुत ज़्यादा कम। इसको रखते हैं यहाँ पर। तो बेडशीट हो गई है चेंज। मैं इंशाल्लाह इस दफ़ा ईद पे ना, ईद की जो शॉपिंग करूँगी इसके लिए मैं इस घर के लिए भी बेडशीट लूँगी, क्योंकि ये दोनों बेडशीट्स जो हैं इनसे मैं काफ़ी बोर हो चुकी हूँ। तो रावलपिंडी सदर में ना राबी सेंटर है, वहाँ से मैंने लास्ट टाइम जो इस्लामाबाद वाला घर है उसके लिए बेडशीट ली है, मुझे बहुत अच्छी लगी और उसका कपड़ा भी बहुत ज़बरदस्त है। तो इंशाल्लाह इस दफ़ा जो शॉपिंग करूँगी तो वो मैं इस घर के लिए, मतलब इस बेड के लिए भी बेडशीट्स लूँगी। तो अभी मैं करने लगी हूँ कपड़े प्रेस यहाँ पर और जल्दी से मुझे लेना है शावर। लेकिन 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 इसको भी करती हूँ बंद, क्योंकि मुझे एक चीज़ याद आ गई है। मैंने करनी है अपने बालों में ऑयलिंग। और आप लोगों को याद हो तो मैंने ग्रॉसरी की थी, तो मैं ये लेकर आई थी ऑयल। ये था हिमानी का आंवला हेयर ऑयल। तो ये ऑयल कैसा है, मुझे इसने क्या कितना फ़ायदा दिया है या दिया या नहीं दिया, तो इसके बारे में ना मैं एक अलहदा से वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसमें बताना शुरू हो गई तो ये तीन मिनट से वीडियो जो है वो ज़्यादा हो जाएगी और मुझे सिर्फ तीन से चार मिनट की वीडियो बनानी होती है। तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी और आप लोगों को बताऊंगी कि अच्छा है या बुरा है। हाँ ना, जो सच है वो बता दूंगी। मेरे कौन से ये पार्टनर हैं कि मैं आपको बताऊंगी जी बहुत अच्छा है, तो जो सच होगा वो मैं आपको बता दूंगी। तो मेरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। अभी मैं बस बालों को करती हूँ ऑयलिंग और उसके बाद मैं करूँगी कपड़े प्रेस और फिर मैं लूँगी शावर। तो फ्रेंड्स अभी ज़ोहर की नमाज़ का टाइम हो गया है और अभी मैं पढ़ने लगी हूँ ज़ोहर की नमाज़। फ्रेंड नमाज़ मैंने पढ़ ली है और मैं नमाज़ में आप सबके लिए भी बहुत दुआ करती हूँ, ख़ासकर अपने उन दोस्तों के लिए जो यूट्यूब के सफ़र में मेरी मदद कर रहे हैं। तो आप जिस तरह मेरे लिए आसानियाँ पैदा कर रहे हो, मैं दुआ करती हूँ कि मेरे रब, मेरा रब आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे और आप लोगों की मुश्किल आसान करे। जिस तरह आप मेरी मदद कर रहे हैं, मेरे प्यारे अल्लाह जी आपकी मदद करें।
तो आमीन सुम आमीन। दुआएं जो हैं वो ज़रूर एक दूसरे से लेनी चाहिए, कुछ मालूम नहीं होता किसकी दुआ कबूल हो जाए। और मैं आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ कि ये जाय नमाज़ जो आप देख रहे हो, जिस पर मैं बैठ के नमाज़ पढ़ रही हूँ, ये जाय नमाज़ मेरे लिए बहुत ख़ास है। ये मेरे हस्बैंड जो हैं, ये जब उम्रा करने गए थे तो खाना काबा में वहाँ पर जितनी भी उन्होंने नमाज़ें अदा की, वो पंद्रह दिन वहाँ रहे थे और पंद्रह दिन वो इस जाय नमाज़ पर नमाज़ पढ़ते रहे। तो ये जब आए हैं तो ये लेकर आए हैं। मैंने आज तक इस बात को तकरीबन साल से ऊपर हो गया है, लेकिन मैंने इस जाय नमाज़ को अभी तक धोया नहीं है। मैं इसका बहुत ख्याल करती हूँ कि इस पर कोई मट्टी वगैरह ना लगे, कि ये गंदी ना हो कि मुझे धोना पड़े। पता नहीं क्यों मुझे खुशबू आती है इस जाय नमाज़ से। तो ये जाय नमाज़ मेरे लिए बहुत ख़ास है कि ये बहुत खूबसूरत जगह से और बहुत मुक़द्दस जगह से आई है। तो फ्रेंड्स ये देखें, मैंने जो हलीम बनाई थी उसको मुझे इस तरह खाना बहुत अच्छा लगता है। एक हलीम को और दूसरा पाए जो होते हैं, पाए का जो शोरबा होता है। तो इस तरह रोटी छोटी छोटी उसके रोटी के टुकड़े करके उसमें हलीम को अच्छी तरह मिक्स करके ऊपर प्याज काट के चाट मसाला डाल के और चम्मच के साथ खाना बहुत मज़ा आता है। तो आप लोग भी बताइएगा कि कौन कौन ऐसे खाता है। तो अभी मैं खा रही हूँ आइसक्रीम, छुप के खा रही हूँ क्योंकि इन लोगों ने अपनी आइसक्रीम ख़त्म कर ली है और अब मैं जब खाऊंगी तो ये मुझसे मांगेंगे, इसलिए मैं बहुत छुप के खा रही हूँ। मेरा गला ख़राब है तो जब भी मेरा गला ख़राब होता है मैं आइसक्रीम खाती हूँ, ठीक हो जाता है। सही बात है, आप खुद देखिएगा। अभी मेरा गला ख़राब है ना, मैं आइसक्रीम खा रही हूँ तो एक दो दिन तक मेरा गला ठीक हो जाएगा।